Hello everyone, good evening to all of you. क्या आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं? Am I properly audible to all of you? अगर मेरी आवाज़ आप सभी तक पहुँच रही है तो एक बार आप लोग कंफर्मेशन दे दीजिए ताकि मैं सेशन को स्टार्ट कर सकूँ। Am I properly audible to all? तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि नेट कनेक्शन इशू है थोड़ा सा, जिसकी वजह से मैं बोर्ड पर लाइव नहीं आ रहा हूँ, लेकिन हाँ क्लास होगी और देखते हैं कितनी देर क्लास चलती है। कोशिश करेंगे कि 2020 के ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग इस क्लास में कवर करें, ठीक है। तो अल्टीमेटली जाहिर सी बात है आप सभी पढ़ने वाले हो और मैं उम्मीद करता हूँ कि बोर्ड पे या फिर ऐसे मैं जैसे भी आऊँगा आपको ज्ञान से मतलब होना चाहिए और रिवीजन से मतलब होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। और जितने भी हमारे साथ नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं उन सभी को बता दूं, unacademy पर अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो आपको बता दूं 18 तारीख से, मतलब कल से कुछ नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं आने वाले सीईटी एग्जाम के लिए, SSC Exams के लिए। तो उसके लिए आप लोग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। टॉप एडुकेटर्स यहाँ पर आपके लिए वो बैचेस लेकर आ रहे हैं। अगर आप मेरा फुल बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी नेक्स्ट वीक से लॉन्च हो रहा है फुल GS का, जिसमें कि मैं आपको history, polity, geography, science, eco सारी चीजें पढ़ाऊंगा। यहाँ पर फाउंडेशन बैच cgl और chsl के भी लिए लॉन्च हो रहा है इसी महीने से। SSC स्टेनोग्राफर के लिए भी बैच लॉन्च हो रहा है और इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए भी इसी महीने से फाइनल पंच बैच लॉन्च हो रहा है। तो आप लोग इन सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा डिस्काउंट कोड है varun ट्रिपल सेवन, आप इसकी मदद से या फिर varun वाईपी भी आप लगा सकते हो, जिसकी मदद से आपको 10% का डिस्काउंट unacademy पर मिल जाएगा किसी भी सब्सक्रिप्शन में। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का हमारा, ध्यान रखिएगा 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग कवर कर रहे हैं। कौन कौन जुड़ चुका है? शिवम, महबूब, अवनेंद्र। और अवनेंद्र क्या हाल है? <laughs> अरे डायलॉग बोल दूंगा महबूब, क्यों परेशान हो रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। आप सभी के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद रूपाली, सुरमेश। चलिए पहला क्वेश्चन है, World Day Against Trafficking in Person हम लोग कौन से दिन मनाते हैं? तो World Day Against Trafficking in Person हम लोग हर साल मनाते हैं 30 जुलाई को। कब मनाते हैं? 30 जुलाई को, आपको ध्यान रखना है। और साल 2020 की इस बार की हमारी थीम क्या थी? Committed to the cause, working on the front line to end human trafficking. आपको पता है ये दिन हम लोग क्यों मनाते हैं? ये दिन बेसिकली मनाया जाता है इंसानों की खरीद फरोख्त को रोकने के लिए, जो लोग महिलाओं और बच्चों को बेचने का व्यापार करते हैं उसको रोकने के लिए। क्या आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स पे लिखकर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ये हमारा एक फंडामेंटल राइट में भी आता है, जिसको इसको जिसकी वजह से इसको इलीगल बताया गया है। ये हमारे देश में पूरे तरीके से इलीगल है, ध्यान रखिएगा, अपराध है। कोई बता सकता है इसके लिए आर्टिकल कौन सा है हमारे फंडामेंटल राइट का?
अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डे ऑफ फ्रेंडशिप, अंतरराष्ट्रीय दिवस हम लोग मित्रता के लिए किस दिन मनाते हैं? तो ये भी हम लोग 30 जुलाई को ही मनाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है 30 जुलाई को world day against trafficking in person भी मनाते हैं और 30 जुलाई को ही इंटरनेशनल डे ऑफ फ्रेंडशिप भी हम लोग मनाते हैं, ठीक है। अरे आज मैं नहीं दिखूंगा, आज मैं एक्चुअली नहीं दिखूंगा क्योंकि मैंने बताया ना कि इंटरनेट कनेक्शन इतना प्रॉपर आज नहीं है, इस वजह से मैं ऐसे क्लास ले रहा हूं। ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने साल 2020 में मार्स परसिवरेंस रोवर 2020 को लॉन्च किया है, जो कि मंगल ग्रह के लिए एक तरीके का रोवर है? तो मंगल ग्रह में यह सैटेलाइट किसके द्वारा लॉन्च करी गई है? परसिवरेंस रोवर 2020 को, जो कि इस साल फरवरी 2021 में पहुंचेगा मंगल ग्रह पर। इसको नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। आपको पता है ये जो आपको रोवर दिख रहा है ये क्या करने गया है मार्स में? ये मार्स में सॉइल, सॉइल के सैंपल कलेक्ट करेगा और रॉक के सैंपल कलेक्ट करेगा, मतलब चट्टानों के जो चूरे वहां पर पाए गए हैं मंगल ग्रह में उनको कलेक्ट करेगा और वहां के मिट्टी के सैंपल्स को कलेक्ट करेगा। नासा की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में करी गई है और नासा का हेडक्वार्टर क्या है? वॉशिंगटन। इसको कहां से लॉन्च किया गया था? इसको अमेरिका में फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया था। कैप कार्निवाल नाम का एक एयरफोर्स स्टेशन है, वहां से इसको लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जिसने अभी हाल ही में एक बिल पास किया जिसके तहत ये महात्मा गांधी और मार्टिन लूथर किंग जूनियर की जो लेगेसी है इसको प्रमोट करेंगे? तो ये अमेरिका के द्वारा एक रेजोल्यूशन पास किया गया। इसका मतलब समझ रहे हैं, भारत और अमेरिका के बीच में एक पैक्ट साइन हुआ है। भारत अमेरिका से महात्मा गांधी से जुड़े हुए सारे तथ्यों को शेयर करेगा और उसी तरीके से अमेरिका भारत से मार्टिन लूथर से जुड़े हुए तथ्यों को शेयर करेंगे। जो स्थान महात्मा गांधी का भारत में है वही स्थान मार्टिन लूथर का अमेरिका में है, ध्यान रखिएगा। ये भी एक रेवोल्यूशनरी थे। और अमेरिका में नई सरकार आ चुकी है जो बिडेन की, ध्यान रखिएगा। और अमेरिका में फर्स्ट लेडी कौन है? इनका नाम है जिल बिडेन। क्या नाम है? जिल बिडेन, जो कि जो बिडेन की धर्मपत्नी है। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर उपराष्ट्रपति कौन है अमेरिका में? इनका नाम मत भूलिएगा, कमाला हैरिस। कमाला हैरिस आपसे आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ सकता है कि उपराष्ट्रपति अमेरिका की कौन है, तो ये कमाला हैरिस है। एक चीज आपको और ध्यान रखना है, साल 2020 के आखिर में टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर का टाइटल किसको दिया? तो पर्सन ऑफ द ईयर का टाइटल कमाला हैरिस और जो बिडेन दोनों को दिया गया है टाइम मैगजीन की तरफ से। अगला क्वेश्चन है, who participated from India in six BRICS environment minister e meeting? आपसे कह रहा है छठवां संस्करण ब्रिक्स के एनवायरमेंट मिनिस्टर का जो आयोजित किया गया साल 2020 में, इसमें भारत की तरफ से किसने पार्ट लिया? भारत की तरफ से इसमें पार्ट लिया गया था किसके द्वारा? प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा। क्योंकि जाहिर सी बात है एनवायरमेंट मिनिस्टर की मीटिंग थी तो हमारे एनवायरमेंट मिनिस्टर कौन है? ये प्रकाश जावड़ेकर है। और ब्रिक की स्थापना कब करी गई थी? बी आर आई सी, इसकी स्थापना करी गई थी साल 2006 में। लेकिन साल 2010 में ये ब्रिक्स बन गया, जब ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना के साथ एस नाम का ये कंट्री कौन सा है? साउथ अफ्रीका, जब इसके साथ जुड़ गया।
और ब्रिक्स का जो बैंक है इसका नाम क्या है? ब्रिक्स के बैंक का नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक, एनडीबी। इसकी स्थापना साल 2014 में ब्रिक्स के द्वारा करी गई थी। और कोविड से रिलेटेड एक यहाँ पर और आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि साल 2020 में न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा ब्रिक्स को कितनी धनराशि आवंटित करी गई? तो टोटल 5 बिलियन की धनराशि आवंटित करी गई। मतलब इन पाँचों देशों को एक एक बिलियन डॉलर दिए गए। किसके द्वारा? ये दिया गया एनडीबी, न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। And what is the headquarter of NDB? इसका हेडक्वार्टर है संघाई, संघाई। तो इसको कहते हैं क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करना। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने 2020 में एरियल सीडिंग टेक्निक को लॉन्च किया? आपको पता है एरियल सीडिंग टेक्निक क्या होती है? एक होता है जैसे नॉर्मल आपका, आपका कोई खेत है या फिर कोई जमीन है जहाँ पर आप खेती करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप क्या करते हो, इस तरीके से मेड़े बना देते हो और मेड़ बनाने के बाद इसमें पौधे अपने हाथ से रोपते हो, ठीक है, जिससे आपके पौधे निकलते हैं या खेती निकलती है। लेकिन ये जो एरियल सीडिंग टेक्निक है इसके तहत ड्रोन का यूज किया जाता है। ऐसे ड्रोन का यूज किया जाता है और ड्रोन के नीचे प्रॉपर एक बैग लगा होता है और बैग, बैग में क्या होता है, क्ले बॉल्स होती है, मतलब मिट्टी से बनाई हुई छोटी-छोटी बॉल्स होती हैं जिसके अंदर बीज लगा दिए जाते हैं। जैसे आप कचौड़ी बनाते हो ना, तो कचौड़ी के अंदर मसाला भरते हो, बस वैसे ही यहाँ पर मिट्टी के अंदर बीज भर दिए जाते हैं और इसके थ्रू, मतलब ड्रोन्स के थ्रू इसको इस तरीके से एरिया में ऊपर से ही डाल दिया जाता है। ध्यान रखिएगा, क्ले बॉल्स के थ्रू जो एरियल सीडिंग करी जाती है इसमें रेशियो कितना होता है, 80-20 का रेशियो होता है। मतलब करीब 20% बॉल आपकी खराब हो जाएँगी, लेकिन 80% आपकी सक्सेसफुली पेड़ पौधे को उपजाने के काम आ जाएँगी। तो ये कौन सी राज्य सरकार है? हरियाणा सरकार। हरियाणा सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। हरियाणा में खट्टर सरकार है और हरियाणा के गवर्नर कौन है? ये है सत्यदेव नारायण आर्य। अगला क्वेश्चन है, defence institute of advance technology, इन्होंने इस साल एक मेडिकल बेड आइसोलेशन सिस्टम को लॉन्च किया था कोरोना वायरस पेशेंट के लिए। इसका नाम क्या था? इसका नाम था आश्रय। आश्रय नाम का ये बेड बनाया था किसने? Defence institute of advance technology में। आप देख रहे हो ये प्रॉपर आइसोलेटेड बेड है, इसके अंदर ये पेशेंट लेटा हुआ है और उसके जरूरत की सारी चीजें, ठीक है। तो ये जो प्रॉपरली बेड बनाया गया था, इतना ही नहीं, इसमें ऑटोमेटिक सैनिटाइजेशन सिस्टम है जिसको डीआरट के द्वारा लॉन्च किया गया। क्या नाम देकर? आश्रय का नाम देकर इसको लॉन्च किया गया था। और डीआरट के इस टाइम पे चांसलर कौन है? ये है राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह, क्योंकि डिफेंस इंस्टीट्यूट है ना, और डिफेंस मिनिस्ट्री किसके पास है? राजनाथ सिंह के पास है इस टाइम पे। राजनाथ सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ, लखनऊ। अगला क्वेश्चन है, इस साल इनमें से किस मिनिस्टर के द्वारा एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया था जिसका नाम है नेशनल आयुष मिशन? तो नेशनल आयुष मिशन के अंतर्गत एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया, किसके द्वारा? इसको श्रीपद नायक के द्वारा लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? श्रीपद नायक के द्वारा। और ये जो आयुष मिशन है, नेशनल आयुष मिशन है, ये कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ये आयुष मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। आप लोगों को पता है आयुष का फुल फॉर्म क्या है? A for Ayurveda, Y for Yoga, U for Unani, S for Siddha और एच फॉर होम्योपैथी। तो इसका मेन मकसद यह है कि भारत सरकार होम्योपैथी, योगा, आयुर्वेदिक मेडिसिन इन सभी को प्रमोट करना चाहती है। अल्टीमेटली भारत सरकार का कहना है कि हम लोग एलोपैथी दवाओं का कम से कम यूज करें और आयुर्वेदिक दवाओं का ज्यादा से ज्यादा यूज करें। अभी हाल ही में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा साल 2020 में एम आई क्रेस्ट नाम का एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था? इस प्रोग्राम के तहत इन्होंने Bill and Melinda Gates Foundation के साथ एक पैक्ट साइन किया था। एम आई क्रेस्ट नाम का यह प्रोग्राम नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया था। यहाँ पर एम का मतलब जानना है क्या है? एम का मतलब है अटल इनोवेशन मिशन। इसके तहत भारत में जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको मौका दिया जाएगा। और ये जो Bill and Melinda Gates Foundation है, पता है किसकी है? ये बिल गेट्स की फाउंडेशन है, माइक्रोसॉफ्ट की एनजीओ है जो कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा भारत में चलाई जाती है लोगों को मुफ्त उपचार देने के लिए और उनकी सोशल वेलफेयर के लिए। अगला क्वेश्चन है, which Indian democratic allrounder cricketer announced retirement from all forms of cricket? साल 2020 में ये भारतीय ऑलराउंडर प्लेयर कौन है जिन्होंने क्रिकेट को अलविदा बोला? इनका नाम क्या है? इनका नाम है, ध्यान रखिएगा, रजत भाटिया। रजत भाटिया बेसिकली ये डोमेस्टिक क्रिकेट के लिए जाने जाते हैं, आप में से ज्यादातर लोग इनको नहीं जानते होंगे। ये उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। 40 साल की उम्र में इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया क्रिकेट से। ध्यान रखिएगा, डोमेस्टिक क्रिकेट में बहुत बड़ा नाम है रजत भाटिया का। अगला क्वेश्चन है, ये कौन से भारतीय ग्रैंड मास्टर हैं? माफ करिएगा, ये भारतीय ग्रैंड मास्टर जिनका नाम है पेंताला हरिकृष्णा, इन्होंने साल 2020 के बीएल में होने वाले चेस फेस्टिवल में ग्रैंड मास्टर ट्राइथलन टूर्नामेंट को जीता। इन्होंने कौन सा मेडल यहां पर जीता? तो ध्यान रखिएगा, इन्होंने सेकेंड रैंक हासिल करी, मतलब सिल्वर मेडल यहां पर जीता, रजत पदक जीता इन्होंने। अगला क्वेश्चन है, इस साल परवेज खान का निधन हो गया, ये क्या थे? सिंगर थे, फुटबॉलर थे, डायरेक्टर थे या क्रिकेटर थे? परवेज खान, ध्यान रखिएगा, ये बिलोंग करते थे किससे, कौन सी फील्ड से? आप में से कोई बता सकता है? चले मैं ही बताता हूं, ये सिनेमा से बिलोंग करते थे और सिनेमा में डायरेक्टर थे और ये एक्शन डायरेक्टर की भूमिका निभाते थे। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट जो आपको मूवीज ध्यान रखनी है वो ये है, जैसे कि अब तक छप्पन नाना पाटेकर की मूवी, जॉनी गद्दार आप लोगों ने नाम सुना होगा, अंधाधुन नाम की आयुष्मान खुराना की मूवी है। इस तरीके की बेहतरीन मूवीज में इन्होंने एक्शन डायरेक्टर का रोल निभाया हुआ है। पचपन साल की उम्र में इनका निधन हो गया। इनका निधन क्या कोविड की वजह से हुआ है? नहीं, इनका निधन हार्ट अटैक की वजह से हुआ है इस साल। अगला क्वेश्चन है, President of West Bengal Pradesh Congress Committee passed away. West Bengal में कांग्रेस कमेटी के जो प्रेसिडेंट थे इनका निधन हो गया इस साल। क्या नाम है इनका? इनका नाम है सोमेंद्र नाथ मित्र, जिनका इस साल निधन हो गया। और वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार है, गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। ध्यान रखिएगा, ममता बनर्जी की सरकार के द्वारा साल 2020 में एक इंपॉर्टेंट स्कीम लॉन्च करी गई जिसका नाम है मातिर स्मृति योजना। ये जो मातिर स्मृति योजना है, इसके तहत ममता बनर्जी की सरकार पूरे वेस्ट बंगाल में पचास हजार एकड़ जमीन को एक्वायर करेंगे और इसके अंदर मछली उत्पादन कराएंगे, बागवानी कराएंगे, जिसके तहत इनका कहना है ढाई लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा। अभी इस साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पर्सनल सेक्रेटरी के रूप में किस अधिकारी को अपॉइंट किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पर्सनल सेक्रेटरी मतलब आप बोल सकते हो सचिव के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? ये हैं हार्दिक शाह। हार्दिक शाह हार्दिक शाह 2010 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और गुजरात कैडर के अधिकारी हैं। इससे पहले ये डेप्यूटी सेक्रेटरी के रूप में सर्व कर रहे थे प्रधानमंत्री के ऑफिस में। और इन्होंने किसको सक्सीड किया? इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पर्सनल सेक्रेटरी थे राजीव तोपनो। राजीव तोपनो, तो राजीव तोपनो को इन्होंने सक्सीड किया। RRB NTPC वाले ध्यान रखें, अगर आपसे पूछा जाए कि 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पर्सनल सेक्रेटरी कौन थे, तो आपको राजीव तोपनो बताना है। इसी वजह से मैंने आपको बताया कि इनसे पहले राजीव तोपनो थे, लेकिन अगर पूछे 2020 में तो फिर आप समझ जाना पूछ रहा है हार्दिक शाह के बारे में। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा दिन है जिस दिन को हम लोग वर्ल्ड रेंजर डे के रूप में मनाते हैं? वर्ल्ड रेंजर डे बेसिकली उनके लिए मनाया जाता है जो कि हमारे पर्यावरण को सुरक्षित करने के लिए गार्ड हैं पूरी दुनिया में, उनके लिए मनाया जाता है। उनको एक तरीके का ट्रिब्यूट है और बेसिकली उनको भी ट्रिब्यूट है जिन्होंने कहीं ना कहीं अपनी जान गंवा दी पर्यावरण को बचाने के लिए, लाइफ को सेक्रीफाइस किया। ये दिवस हम लोग हर साल 31 जुलाई को मनाते हैं। ये कौन सा दिन है जिस दिन साल 2020 में मुस्लिम विमेन्स राइट्स डे मनाया गया? मुस्लिम विमेन्स राइट्स डे 1 अगस्त को मनाया गया। ध्यान रखिएगा, इस बार पहली anniversary Muslim women's rights day की मनाई गई थी। इससे पहले यह दिवस कभी नहीं मनाया गया, क्योंकि 2019 में ट्रिपल तलाक बिल पास हुआ तो उसके तहत अब भारत सरकार का कहना है कि हर साल 1 अगस्त को अब से हम लोग मुस्लिम विमेन्स राइट्स डे के रूप में मनाएंगे। ध्यान रखिएगा, ट्रिपल तलाक बिल के तहत अगर कोई व्यक्ति ऐसा पाया जाता है जो कि इसके तहत जो पैरामीटर्स हैं उनका उल्लंघन करता है, तो उसको मैक्सिमम 3 साल की सजा का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस पावर और जीरा, जीरा एक ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली। जीरा कहाँ की ऑर्गेनाइजेशन है? जीरा जापान की ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये भी एक पावर ऑर्गेनाइजेशन है और रिलायंस पावर तो आपको पता ही है भारतीय ऑर्गेनाइजेशन है। तो रिलायंस पावर और जीरा दोनों ने एक पैक्ट साइन किया जिसके तहत ये दोनों कंपनीज मिलकर एक थर्मल पावर प्लांट की स्थापना करेंगे। कौन से देश में? ये दोनों कंपनियां मिलकर बांग्लादेश में थर्मल पावर प्लांट की स्थापना करेंगे। और कितने अमाउंट से? तो ध्यान रखिएगा चार हजार सात सौ अट्ठानवे करोड़ की मदद से ये पावर प्लांट बांग्लादेश में बनाया जाएगा। बांग्लादेश में कहां पर ये पावर प्लांट रिलायंस के द्वारा बनाया जाएगा? इस जगह का नाम है मेघना घाट। क्या नाम है? मेघना घाट। बांग्लादेश में इस टाइम पे आपको ध्यान रखना है शेख हसीना की सरकार है और इनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग। एक चीज और ध्यान रखना है, इस साल बांग्लादेश अपनी 50वीं इंडिपेंडेंस डे मना रहा है या फिर 50वां स्थापना दिवस मना रहा है।
तो बांग्लादेश 26 मार्च को अपना इंडिपेंडेंस डे मनाएगा। तो इस उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार चीफ गेस्ट होंगे। और आपको ध्यान रखना है, आज सुबह के करंट अफेयर में मैंने आपको बताया भी हुआ है कि इस बार 26 जनवरी को हमारे कोई भी चीफ गेस्ट नहीं है। ऐसा पिछले पाँच डिकेड्स में पहली बार हो रहा है, पिछले 50 सालों में ऐसा पहली बार हो रहा है कि इस बार हमारी रिपब्लिक डे की परेड में कोई भी चीफ गेस्ट नहीं होंगे कोविड पेंडेमिक की वजह से। पहले देखो क्या था कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन आ रहे थे चीफ गेस्ट बनके, लेकिन फिर उन्होंने कोविड की वजह से मना कर दिया। अभी क्या हुआ कि सूरीनाम के राष्ट्रपति को फिर आना था, फिर उनको इनवाइट किया गया, लेकिन उसके बाद भारत सरकार के द्वारा ही यह फैसला लिया गया कि इस साल कोई नहीं रहेगा कोविड पेंडेमिक की वजह से हमारा चीफ गेस्ट। इस साल सीधे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ही हमारी तीनों सेनाएँ गार्ड ऑफ ऑनर देंगी। अगला क्वेश्चन है, as per Nature climate change journal report polar bear could go extinct by which year. आपसे कह रहा है साल 2020 में लॉन्च हुई nature climate change journal report के आधार पर यह बताया गया कि जो बर्फीले भालू हैं इनकी जो प्रजाति विलुप्त होती जा रही है ये लगभग कौन से साल तक बिल्कुल विलुप्त हो जाएँगे। तो इनका कहना है लगभग 2100 तक, मतलब आज से करीब 80 सालों के बाद ये विलुप्त हो जाएँगे बर्फीले भालू। तो इनको बचाने की काफी जरूरत है, अदरवाइज क्योंकि इनको बचाने के लिए क्या करना होगा, ग्लेशियर्स को बचाना होगा, ठीक है ना। सर मुझे आपका ही कोर्स परचेज करना है, कैसे खरीदूं? अभिषेक कुमार जी ऐसा आई थिंक कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि मैं जिस संस्था से जुड़ा हुआ हूं unacademy, वहां पर ऐसा कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है, वहां पर आप सब्सक्रिप्शन के ही तौर पर ले सकते हो कोर्स को। लेकिन हाँ, फिर भी अगर आप कंपेयर करो तो पूरे भारत में सबसे सस्ता प्लेटफॉर्म है, अगर आप कंपेयर ही करके देखोगे तो, जिसमें आप अनलिमिटेड क्लासेस कर सकते हो। आई थिंक ये बेहतर ही है। अगला क्वेश्चन है, recently which company becomes world's most valuable company. आपसे कह रहा है इस साल 2020 में दुनिया की सबसे वैल्यूएबल कंपनी कौन सी बनी? दुनिया की सबसे ज्यादा वैल्यूएबल कंपनी एप्पल डिक्लेयर करी गई। एप्पल, एप्पल की स्थापना कब करी गई थी? 1976 में इसकी स्थापना करी गई। एप्पल का हेडक्वार्टर क्या है? कैलिफोर्निया। और एप्पल के इस टाइम पे सीईओ कौन है? Tim Cook. Tim Cook. Apple ने एक अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भारत में स्थापित किया है। भारत में कहां पर स्थापित किया है? तो आपको ध्यान रखना है भारत में बेंगलोर में स्थापित किया है। अगला क्वेश्चन है विच कंपनी, अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछता है दुनिया की सबसे ज्यादा मोबाइल स्मार्टफोन बनाने वाली या लार्जेस्ट स्मार्टफोन मेकर कंपनी कौन सी है, तो आपको ध्यान रखना है यह है सैमसंग। सैमसंग दुनिया में सबसे ज्यादा स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी है। अगला क्वेश्चन है ये कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा साल 2020 में एम पे डॉट मी नाम का एक यूपीआई पेमेंट लिंक लॉन्च किया गया? इसको मोबीक्विक के द्वारा लॉन्च किया गया। ये बेसिकली एक पेमेंट एग्रीगेटर है जिसका यूज आप पैसा ट्रांसफर करने के लिए कर सकते हो। मोबीक्विक की स्थापना साल 2009 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है गुड़गांव। और मोबीक्विक के इस टाइम पे सीईओ कौन है? इनका नाम है बिपिन प्रीत सिंह। बिपिन प्रीत सिंह।
और पेटीएम की स्थापना साल 2010 में करी गई है, गूगल की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानबे में करी गई है, ट्विटर की स्थापना साल 2006 में करी गई है। पेटीएम के इस टाइम पे सीईओ कौन है? कौन है? विजय शेखर शर्मा। गूगल के हैं सुंदर पिचाई और ट्विटर के हैं जैक डॉर्सी। क्या आप बता सकते हो अभी किस, अ, दुनिया में किस देश के राष्ट्रपति का अकाउंट परमानेंटली डिलीट कर दिया ट्विटर ने? तो ध्यान रखिएगा डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट परमानेंटली डिलीट कर दिया है। ओके, और एक चीज आपको और ध्यान रखना है, ये कौन है? मनीष कुमार। बिल्कुल सही बोल रहे हैं मनीष कुमार। टेस्ला भी अपना एक प्लांट लॉन्च करने जा रहा है, एक अपना सब्सिडरी ऑफिस बेंगलोर में लॉन्च करने जा रहा है टेस्ला। ये मैंने आपको दो दिन पहले करंट अफेयर में बताया था। टेस्ला किसकी है? एलॉन मस्क की है। और मैंने आपको पिछले हफ्ते एक क्वेश्चन कराया था कि ओला जो है, ओला कंपनी जो है ना, जो टैक्सीज चलाते हैं भारत में, इसका भी हेडक्वार्टर बेंगलोर है। ओला कौन से राज्य में एक स्कूटर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लॉन्च करने जा रहे हैं जिसके तहत ये इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर बनाएंगे? कोई बता सकता है आप में से? ध्यान रखिएगा ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु में ओला एक नया प्लांट डालने जा रहा है जहां पर ये पहले फेज में 20 लाख इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर बनाएंगे और इसके तहत ये करीब 2300 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं। कितना? 2300 करोड़ इन्वेस्ट कर रहे हैं। सर इतना कैसे याद करते हैं? भाई मेरे सब कुछ याद होता है अगर आप बार बार रीडिंग करते रहो। देखो है क्या, मैं आपके लिए करंट अफेयर डेली बनाता हूं तो मुझे पढ़ना पड़ता है, फिर मुझे आपको पढ़ाना पड़ता है तो फिर से पढ़ना पड़ता है, अपने आप याद हो जाते हैं, चीजें दिमाग में सेट हो जाती हैं। जब आप भी बार बार रीडिंग करोगे तो आपको भी चीजें याद हो जाएंगी। बात आ रही है समझ? तो अगर GS का किंग बनना है तो आपको चीजें बार बार पढ़ती रहनी पड़ेंगी, नहीं तो GS दिमाग में सेट नहीं हो पाएगी। ठीक है, आप उसको बार बार फोन करते हो, दिन में फोन करते हो, रात में फोन करते हो, सुबह फोन करते हो, बाबू चाय पी ली कि नहीं पी ली, दोपहर में फोन किया, बाबू खाना खा लिया कि नहीं खा लिया, रात में फोन करते हो, बाबू सोने से पहले खाना खा लेना, प्लीज खाना खा लेना, प्लीज तुम्हें मेरी कसम है। ये सारी चीजें जो आप करते हो तभी तो आपको उसका कॉन्टैक्ट नंबर याद हो जाता है। अदरवाइज उसका कॉन्टैक्ट नंबर तो कई बार उसको भी याद नहीं होता है, लेकिन आपको क्यों याद हो जाता है? क्योंकि आप रीड करते हो बार बार। ठीक है ना? तो ध्यान दीजिए इस बात को, आप कुछ भी रीडिंग करोगे वो चीज आपके दिमाग में सेट हो जाएगी, इसमें किसी बिरले दिमाग की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है, who signed MOU with TransUnion CIBIL to launch financial knowledge platform MSME Saksham for MSME? आपसे कह रहा है इस साल ट्रांस यूनियन सिबिल के साथ इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने पैक्ट साइन किया जिसके तहत इन्होंने एमएसएमई सक्षम नाम का प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ध्यान रखिएगा सक्षम नाम का प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया सिडबी के द्वारा।
अब ये जो सक्षम नाम का प्लेटफॉर्म है ये क्यों लॉन्च किया गया है? ये एमएसएमईज को भारत सरकार के द्वारा दी गई सुविधाओं के बारे में बताएगा, ठीक है। जैसे एमएसएमई यहाँ पर आप देख सकते हो, हेल्प सेंटर उनके लिए दिया गया है, किसी भी तरीके की कोई समस्या है तो वो यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। एमएसएमई रिसोर्सेज के बारे में बताया गया है, नॉलेज हब के बारे में भारत सरकार के द्वारा लगातार इनको असिस्टेंस दिया जाता है, वो सब बताया जाता है। तो अल्टीमेटली एमएसएमईज के लिए सक्षम नाम का पोर्टल लॉन्च किया गया है। सिडबी की स्थापना 1990 में करी गई थी, नाबार्ड की स्थापना 1982 में, एग्जिम बैंक की स्थापना 1982 में और एसबीआई की स्थापना 1955 में। सिडबी के चेयरपर्सन कौन है? ये हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा, इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ। नाबार्ड का हेडक्वार्टर है मुंबई, एग्जिम बैंक का हेडक्वार्टर भी मुंबई और एसबीआई का हेडक्वार्टर भी मुंबई। अगला क्वेश्चन है, which bank launched a two month campaign Kona Kona Ummeed? आपसे कह रहा है टू ब्रदर गेमिंग, आपका क्या नाम लूं, आपका नेम ही नहीं सही लिखा हुआ है आईडी में। टू ब्रदर गेमिंग नाम का आपका नेम है, सही नाम तो डालिए तब तो मैं आपका नाम लूं। दो महीने का कैंपेन कोना कोना उम्मीद नाम का किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया साल 2020 में? इसको लॉन्च किया गया था कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा। और कोटक महिंद्रा के आपको ध्यान रखना है, ये दिसंबर के करंट अफेयर में आपको बता रहा हूं कि दिसंबर 2020 में ही कोटक महिंद्रा के एक बार फिर से किसको बना दिया गया है? उदय कोटक को बना दिया गया है सीईओ। कोटक महिंद्रा की स्थापना साल 2003 में करी गई। आईसीआईसीआई की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे, एक्सिस बैंक की उन्नीस सौ तिरानवे और एसबीआई की स्थापना 1955। एसबीआई के चेयरपर्सन है दिनेश कुमार खारा, एक्सिस बैंक के हैं अमिताभ चौधरी और आईसीआईसीआई के हैं संदीप बख्शी। अगला क्वेश्चन है, हामिद बकायोको, इनको कौन से देश के प्रधानमंत्री के रूप में इस साल अपॉइंट किया गया? इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे अपॉइंटमेंट लगातार पूछ रहा है SSC, ध्यान रखना है आपको। तो हामिद बकायोको को कौन से देश में प्रधानमंत्री अपॉइंट किया गया? हामिद बकायोको प्रधानमंत्री बने हैं कहाँ के? तो भूलिएगा मत, ये आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री बने हैं। और आइवरी कोस्ट की कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है योमोसुक्रो। क्या बोलते हैं? योमोसुक्रो। यहाँ पे करेंसी चलती है फ्रैंक। और आइवरी कोस्ट के इस टाइम पे के प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ के प्रेसिडेंट है अलासेन ओत्रा। क्या नाम है? अलासेन ओत्रा। और बाय द वे आपको बता दूं, हामिद बकायोको इससे पहले डिफेंस मिनिस्टर थे आइवरी कोस्ट के। श्रीलंका की कैपिटल है जयवर्धने कोट्टे और कोलंबो। घाना की कैपिटल है अक्र। अजरबैजान की कैपिटल है बाकू। अगला क्वेश्चन है, ये कौन व्यक्ति हैं जिनको साल 2020 में Great Eastern Shipping Company Limited के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया? ये आरबीआई के फार्मर गवर्नर उर्जित पटेल जी हैं, जिनको इस साल Great Eastern Shipping Company Limited के एडिशनल एंड इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया। Great Eastern Shipping Company Limited की स्थापना 1948 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई।
अभी हाल ही में उत्तराखंड के मुख्य सचिव के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? तो ये सीनियर आईएएस अधिकारी हैं, उन्नीस सौ सत्तासी बैच के अधिकारी। इनका नाम है ओम प्रकाश। ओम प्रकाश जी को अपॉइंट किया गया उत्तराखंड के मुख्य सचिव के रूप में, और इनका कैडर भी यूके कैडर ही है, उत्तराखंड कैडर। राज्यसभा एमपी अमर सिंह का निधन हो गया साल 2020 में। इनका निधन किस वजह से हुआ था अमर सिंह जी का? पॉलिटिक्स में बहुत बड़ा नाम अमर सिंह रह चुके हैं, तो इनका जो निधन हुआ ये किडनी एलिमेंट्स की वजह से हुआ था। किडनी की बीमारी से ये जूझ रहे थे। इनका निधन सिंगापुर में उपचार कराने के दौरान हुआ, वहां पर इनका उपचार चल रहा था, वहीं पर इनका निधन हुआ। ये सीनियर लीडर रह चुके हैं, कौन सी पार्टी के? समाजवादी पार्टी के। अखिलेश यादव की पार्टी जानते हैं ना, उसी पार्टी के। पचपन साल की उम्र में अमर सिंह नहीं रहे। पद्मश्री अवार्डी सोनम शेरिंग लेप्चा, इनका भी निधन हो गया साल 2020 में। ये क्या थे? म्यूजिशियन थे, डांसर थे, माउंटेनर मतलब पर्वतारोही थे, या फिर राजनीतिज्ञ थे? ये म्यूजिशियन थे, संगीतज्ञ थे। क्या नाम है? सोनम सेरिंग लेप्चा। इनका निधन हो गया। कहां से बिलोंग करते थे? वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते थे। बानवे वर्ष की उम्र में नहीं रहे। इनको भारत सरकार के द्वारा संगीत की के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। इवन इतना ही नहीं, ऑल इंडिया रेडियो का नाम सुना है? ऑल इंडिया रेडियो में भी अपनी आवाज दे चुके थे। ली तेंग हुई, इनको फादर ऑफ डेमोक्रेसी के नाम से जाना जाता था। इनका भी निधन हो गया। ये कौन से देश के प्रेसिडेंट रह चुके थे? तो ली सेंग हुई ये ताइवान के राष्ट्रपति रह चुके थे। और आपको पता है ताइवान को रिपब्लिक ऑफ चाइना के नाम से भी जाना जाता है, और इन्होंने रिपब्लिक ऑफ चाइना मतलब ताइवान के फर्स्ट प्रेसिडेंट के रूप में सर्व किया था। सत्तानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। ताइवान की कैपिटल है ताइपी, जापान की कैपिटल है टोक्यो, नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है प्योंगयांग और साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल। आज के करंट अफेयर में मैंने आपको, मैं आपको बताना चाहता था, लेकिन कल के करंट अफेयर में ये मैं आपको बताऊंगा, वैसे अभी बता देता हूं। नॉर्थ कोरिया ने आपको पता है एक नई मिसाइल लॉन्च करी है जो कि दुनिया की सबसे डेडली मिसाइल है। अभी कुछ टाइम पहले नॉर्थ कोरिया ने दुनिया की सबसे डेडली मिसाइल पिछले ही साल लॉन्च करी थी, अभी इन्होंने फिर से इसको लॉन्च किया डिफेंस परेड के दौरान, तो उसका अपडेटेड वर्जन फिर से इन्होंने लॉन्च कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, अनिल मुराली का निधन हो गया। माफ करिएगा लगातार और विचरीज आ रही हैं, ठीक है, तो अल्टीमेटली क्वेश्चन तो ये भी है, थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश करिए। अनिल मुराली जी का निधन हो गया, ये क्या थे? एक्टर थे, डायरेक्टर थे, सिंगर थे या म्यूजिशियन थे? ये एक्टर थे। और कौन से सिनेमा से बिलोंग करते थे? ये मलयालम सिनेमा से बिलोंग करते थे अनिल मुराली। इतना ही नहीं, दो सौ से ज्यादा फिल्में कर चुके थे अपने करियर में। तो लीवर की प्रॉब्लम की वजह से इनका निधन हो गया इक्यावन वर्ष की उम्र में, कोची में इनका निधन हो गया।
ये कौन सा देश है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान दीजिएगा इस पर। ये कौन सा देश है जिसके द्वारा पहली बार बारका नाम का अबू धाबी में एक न्यूक्लियर रिएक्टर लॉन्च किया गया है? यह देश है यूनाइटेड अरब अमीरात। और आपको पता है इसी के साथ यूनाइटेड अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात, जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं या फिर आप बोल सकते हो जितने भी मुस्लिम कंट्रीज हैं, उन सभी में पहला ऐसा देश बन गया है जिसने अपना खुद का न्यूक्लियर रिएक्टर लॉन्च किया है बारका नाम का। ठीक है, इसको इन्होंने कितने बिलियन की मदद से बनाया हुआ है? 24.4 बिलियन डॉलर की मदद से इसको बनाया हुआ है। तो पहला अरेबियन कंट्री यूनाइटेड अरब अमीरात बना जिसमें बारका नाम का न्यूक्लियर रिएक्टर लॉन्च किया गया है। यूएई की कैपिटल है अबू धाबी, कतर की कैपिटल है दोहा, ओमान की कैपिटल है मस्कट और कुवैत की कैपिटल है कुवैत सिटी। और आपको ध्यान रखना है, अगर आपसे पूछे पहला अरेबियन कंट्री कौन सा है जिसने अपना खुद का एक सैटेलाइट लॉन्च किया है मंगल ग्रह के लिए, तो ध्यान रखना ये भी यूएई है। यूएई पहला ऐसा अरेबियन नेशन बन गया है जिसने मार्स के लिए अपना रोवर लॉन्च किया है। एक चीज और, दुनिया में पहला ऐसा कौन सा देश है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिवर्सिटी लॉन्च करी थी? तो ये भी यूनाइटेड अरब अमीरात ही है जिसने पूरी दुनिया में पहली बार एआई यूनिवर्सिटी लॉन्च करी है। और यूनाइटेड अरब अमीरात बहुत तेजी से टेक्नोलॉजी की ओर आगे बढ़ रहा है। साल 2031 में इनका लक्ष्य है कि ये पूरे दुनिया में वर्ल्ड लीडर बन के उभरे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। देखने वाली बात होगी ये हो पाता है या नहीं हो पाता है। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा देश है जिसके द्वारा अंडरग्राउंड बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च करी गई? मिसाइल्स मतलब समझ रहे हैं ना, एक नहीं कई सारी मिसाइल लॉन्च करी गई। तो ये ईरान के द्वारा लॉन्च करी गई। एक साथ इन्होंने 5 मिसाइल्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था साल 2020 में। एक इन्होंने जुल्फगार लॉन्च करी, दूसरी कायम वन लॉन्च करी, तीसरी साहब लॉन्च करी, चौथी सेजिल लॉन्च करी और पांचवी सोमर लॉन्च करी। इन सारी मिसाइल्स की रेंज आपके सामने लिखी हुई है। ये मिसाइल बेसिकली एक तरीके से करतब था किसके लिए? अमेरिका के लिए। हालांकि इन मिसाइल्स में से किसी की भी रेंज अमेरिका तक नहीं जाती है, लेकिन ध्यान रखिएगा इनमें से कुछ मिसाइल्स की रेंज इजराइल तक जरूर जाती है। तो अगर इजराइल तक जा रही है तो जाहिर सी बात है यह अमेरिका को आंख दिखाने जैसा था। ईरान में इस टाइम पे सरकार किसकी है? हसन रूहानी की सरकार है। और ईरान के कमांडर भी साल 2020 में बनाए गए, इनका नाम है कासिम सुलेमानी। कासिम सुलेमानी साल दो, माफ करिएगा, कासिम सुलेमानी को तो अमेरिका ने मार दिया था। कासिम सुलेमानी की जगह पर नए कमांडर कौन बने हैं? ये बने हैं इस्माइल कानी। इस्माइल कानी, तो ध्यान रखना है इस्माइल कानी नए कमांडर हैं ईरान के। और ईरान सरकार को चाबहार पोर्ट के लिए चाइना के द्वारा कितने बिलियन डॉलर दिए गए? चाइना ने 400 बिलियन डॉलर दिए हैं ईरान सरकार को चाबहार पोर्ट में एक्सेस लेने के लिए। 400 बिलियन डॉलर, छोटा अमाउंट नहीं होता है।
Plantation drive carried out in which state has made Guinness World Record. आपसे कह रहा है इनमें से कौन से राज्य सरकार के द्वारा एक प्लांटेशन ड्राइव लॉन्च करी, मतलब पौधे लगाने का एक कैंपेन चलाया गया जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज करा दिया गिनीज में। तो गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा ये रिकॉर्ड बनाया गया या रिकॉर्ड दर्ज कराया गया। आपको पता है उत्तर प्रदेश सरकार ने पिछले एक साल में लगभग 25 करोड़ पौधे लगाए हुए हैं, जिसमें से 150 से ज्यादा प्रजातियों का यूज किया गया है और करीब 8.7 लाख साइट्स पर इसको लगाया गया है, मतलब 8.7 लाख जगहों पर इसको लगाया गया है उत्तर प्रदेश में। तो गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में उत्तर प्रदेश सरकार ने सबसे ज्यादा पौधे लगाकर अपना नाम दर्ज कराया। और कोविड पेंडेमिक के तहत सबसे ज्यादा फूड पैकेट बांटने वाली राज्य सरकार कौन सी रही? ये भी उत्तर प्रदेश सरकार रही। इन्होंने लगातार 3 महीने तक हर दिन के हिसाब से 12-12 लाख फूड पैकेट बांटे थे। योगी आदित्यनाथ की यहां पर सरकार है, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार है, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। गुजरात में विजय रूपानी की सरकार है, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। और राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर कलराज मिश्र। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार या यूटी सरकार है जो कि स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर की स्थापना करेंगे? मतलब बर्फीले चीतों को या बर्फीले लकड़बग्गों को बचाने के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट खोलेंगे। तो ये है त्रिवेंद्र सिंह रावत की सरकार। उत्तराखंड सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया कि ये लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर की स्थापना करेंगे। और आपको पता है अभी कुछ टाइम पहले भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया था जिसने स्नो लेपर्ड की काउंटिंग भी करी थी। तो ये भी उत्तराखंड सरकार ही है जिन्होंने स्नो लेपर्ड की काउंटिंग करी थी। उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर बेबी रानी मौर्य। हिमाचल प्रदेश में जयराम ठाकुर की सरकार है, गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय। जम्मू कश्मीर में गवर्नर है मनोज सिन्हा और लद्दाख में राधा कृष्ण माथुर। आपसे पूछेगा साल 2020 में पोषण मेला कहां पर लगाया गया था? तो पोषण मेला लगाया गया था लद्दाख में। ये जो पोषण माह था इसके तहत कैंपेन चलाया गया था और महिलाओं को बे, बेसिकली मदर्स को ये बताया गया कि किस तरीके से वो अपने बच्चों को कुपोषण से बचा सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा साल 2020 में कंटेनमेंट जोन्स के लिए mobile covid testing centres launch किए गए? ये मोबाइल कोविड टेस्टिंग सेंटर और कुछ नहीं है, ये चलती फिरती बस है बेसिकली। इन बसों में आप देख रहे हो इस तरीके से खिड़की बनी हुई है और इन खिड़की के आगे बेसिकली व्यक्तियों को खड़े होने के लिए एक पायदान बना हुआ है। इसमें आप जाएंगे, आपकी स्क्रीनिंग कर ली जाएगी और अगले दिन यही बस आके आपको कोविड की रिपोर्ट भी दे देगी। ठीक है, तो ये जगह जगह पर बसेस चलाई गई। कौन सी राज्य सरकार के द्वारा? ये तेलंगाना सरकार के द्वारा चलाई गई। यहाँ पर चंद्रशेखर राव की सरकार है, गवर्नर है तमिलिसाई सुंदरराजन।
अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने one nation one card scheme को कितने और राज्यों में खोल दिया है? भारत सरकार के द्वारा चार और राज्यों में इसको साल 2020 में खोल दिया गया। पहले फेज में इसको 20 राज्यों में लॉन्च किया गया था, अब चार और राज्यों में लॉन्च कर दिया गया, तो टोटल कितने हो गए? 24 राज्यों में one nation one card scheme launch करी जा चुकी है। वन नेशन वन कार्ड का आप मतलब समझ रहे हैं, आने वाले टाइम पर आपके पास एक ही कार्ड होगा जिसके तहत आप मेट्रो ट्रैवल भी कर सकोगे, रेल यात्रा भी कर सकोगे, बैंकों में पैसा भी ट्रांसफर कर सकोगे, अपना पैसा निकाल भी सकोगे, ये सारी चीजें आप एक कार्ड से ही कर सकोगे। हवाई यात्रा भी कर सकोगे, टोल टैक्स भी दे, दे सकोगे, पार्किंग के लिए भी आप पे कर सकोगे। ये सारी चीजें सिर्फ आप एक कार्ड से ही कर पाओगे, जिसको one nation one card scheme बोला जा रहा है। अगर आपसे कभी पूछता है कि वन नेशन वन कार्ड को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहां पर लॉन्च किया गया, इसको लॉन्च किया गया था अहमदाबाद में साल 2019 में। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा कविता देवी और रेसलर बबीता फोगाट इन दोनों को deputy directors of sport and youth affairs department में जगह दी गई, या फिर आप बोल सकते हो डेप्यूटी डायरेक्टर की पोस्ट दी गई है sport and youth affairs department में। जाहिर सी बात है दोनों ही खिलाड़ी बिलोंग करती हैं हरियाणा से, तो खट्टर सरकार के ही द्वारा ऐसा किया गया है। तो खट्टर सरकार ने sport and youth affairs department में डेप्यूटी डायरेक्टर की पोस्ट दी है बबीता फोगाट और कबड्डी प्लेयर कविता देवी को। ये कौन सी मिनिस्ट्री है जिसको स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है ट्राइबल्स के लिए उत्कृष्ट कार्य करने के लिए? तो जाहिर सी बात है ट्राइबल्स के लिए स्कॉलरशिप स्कीम कौन लॉन्च करेगी? ट्राइबल्स के लिए स्कॉलरशिप स्कीम ट्राइबल अफेयर्स ही लॉन्च करेगी ना। तो ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री को स्कॉच गोल्ड अवार्ड दिया गया। और अगर आप लोगों ने आज सुबह के मेरे करंट अफेयर देखे होंगे तो आप लोगों को आज सुबह में ही पहला क्वेश्चन मैंने बताया था, अर्जुन मुंडा जो कि ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, इनको भी ट्रांसपेरेंसी से काम करने के लिए स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो दोनों चीज अब देखिए, इनकी मिनिस्ट्री को भी स्कॉच गोल्ड अवार्ड पहले मिल चुका था और कल के दिन अर्जुन मुंडा को भी स्कॉच अवार्ड दे दिया गया है। तो अल्टीमेटली ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री को बेहतर कार्य करने के लिए और इनके मिनिस्टर को भी बेहतर कार्य करने के लिए स्कॉच से सम्मानित किया गया है। साल 2019 में इसी तरीके से ममता बनर्जी को भी सम्मानित किया गया था स्कॉच अवार्ड से। तो अगर आपसे 19 में पूछता है तो ममता बनर्जी आपका आंसर होंगे, अगर आपसे 21 में पूछता है कि अभी हाल ही में, तो फिर आपका आंसर अर्जुन मुंडा होंगे। I am sure option से आपको पता लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली क्वेश्चन में। साल 2020 में पेटीएम मनी के नए सीईओ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया? पेटीएम मनी के नए सीईओ वरुण श्रीधर बनाए गए। कौन बनाए गए? वरुण श्रीधर। पेटीएम की स्थापना साल 2010 में करी गई। पेटीएम का हेडक्वार्टर है नोएडा। और पेटीएम के फाउंडर कौन है और इस टाइम पे सीईओ भी यही है, विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा।
सर आपके 30 से 35 क्वेश्चन किए हुए आम सचिव हरियाणा में आए हुए थे। धन्यवाद दिनेश कुमार जी आपके प्यार के लिए। ये मेरे कराए हुए तो ठीक है, मैं तो काफ़ी सारे क्वेश्चन कराता हूँ, लेकिन ये आपकी लगन भी है, आपकी मेहनत भी है कि आपने पढ़ा तब जाकर आपको 30 से 35 क्वेश्चन वहां पर मिले, ठीक है ना। तो पढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है। मैं तो पढ़ा ही रहा हूँ लगातार, अगर आप लगातार पढ़ते रहेंगे, सारे क्वेश्चंस अगर आप देख रहे हैं, I am sure definitely आपको क्वेश्चन मिलेंगे वहां पर, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं। सारे स्टूडेंट्स जो कि पढ़ के जा रहे हैं उनको पॉजिटिव साइन ही मिल रहे हैं, जो कि कहीं चूक रहे हैं मैं उम्मीद करता हूं आगे वो थोड़ा सा बेहतर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, under which scheme government of India has launched a programme for the benefit of artisans involved in manufacturing of agarbatti. आपसे कह रहा है ऐसे परिश्रमी या ऐसे वर्कर्स जो कि अगरबत्ती बनाते हैं उनके लिए भारत सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया। ये प्रोग्राम कौन सा है? तो भारत सरकार के द्वारा ग्रामोदय विकास योजना लॉन्च करी गई, जिसके तहत अगरबत्ती बनाने वाले कारीगरों को एक स्पेशल मशीन दी गई है। अभी तक सारी अगरबत्तियां ये हाथ से ही बनाते थे, इस मशीन से इनका काम आसान हो जाएगा और इनको ऑटोमेटिक अगरबत्ती मशीन दी गई है जिनसे कि ऑटोमेटिक अगरबत्ती बनेगी, और साथ में मिक्सिंग, मिक्सिंग मशीन भी दी गई है। मिक्सिंग मशीन का मतलब समझ रहे हैं, ये जो अगरबत्ती में आगे काले रंग का पदार्थ लगाया जाता है, इसमें कई सारी चीजें एड ऑन करी जाती हैं केमिकल्स के साथ, एसेंस के साथ, तो उसको मिक्स करने के लिए भी मशीनें दी गई हैं। इनमें से कौन सी यूनिट है हमारी आर्म्ड फोर्स की जिसने केवीआईसी के साथ एक पैक्ट साइन किया है? केवीआईसी का मतलब समझते हैं, Khadi and village industries commission. तो इनके साथ ये पैक्ट साइन किया है कि देश भर में मस्टर्ड ऑयल की सप्लाई करेंगे। मस्टर्ड ऑयल मतलब समझ रहे हैं, जिसको आप सरसों का तेल बोलते हो, कड़वा तेल बोलते हो, हमारे देहातों में, गांवों में इसको कड़वा तेल भी बोला जाता है। तो ये जो मस्टर्ड ऑयल है इसकी सप्लाई करेगा कौन? इसकी सप्लाई करी जाएगी आईटीबीपी के द्वारा। किसके द्वारा? आईटीबीपी। अब आप कहोगे मस्टर्ड ऑयल की सप्लाई आईटीबीपी भैया कैसे कर रहा है? देखिए, ये घरों घरों की या दुकानों की बात नहीं हो रही है, यहां पर बात हो रही है पूरे भारत में हमारी डिफेंस के लिए जितनी भी कैंटीन्स बनी हुई हैं, ठीक है, तो उन कैंटीनों में अभी तक बहुत सारे ऐसे ब्रांड यूज हो रहे थे जो कि बाहर के ब्रांड थे। तो अब हमें स्वदेशी अपनाना है, मेक इन इंडिया के तहत हमें भारत में ही बनी हुई निर्मित आइटम्स का यूज करना है ज्यादा से ज्यादा। तो ये जो मस्टर्ड ऑयल की सप्लाई आईटीबीपी करेगी, ये सिर्फ और सिर्फ कहां पर करेगी? सारी डिफेंस की कैंटीन में करने की इन्होंने जिम्मेदारी ली हुई है, ठीक है। तो ये किसकी, किसके द्वारा बनाया हुआ मस्टर्ड ऑयल है? हमारे खुद के एमएसएमईज के द्वारा बनाया हुआ मस्टर्ड ऑयल है। और आईटीबीपी की अगर बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में करी गई थी। आईटीबीपी के इस टाइम पे डायरेक्टर जनरल हैं एस एस देसवाल, सुरजीत सिंह देसवाल, और आईटीबीपी का हेडक्वार्टर है New Delhi. Khadi and village industries commission की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। और Khadi and village industries commission के चेयरपर्सन कौन है? विनय कुमार सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना। अगला क्वेश्चन है, दिनेश कुमार भैया प्लीज चोक मत करिए, कमेंट सेक्शन को चोक मत करिए प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कमेंट सेक्शन को चोक मत करिए, नहीं तो मुझे ब्लॉक करना पड़ेगा, माफ़ी चाहता हूँ मैं, प्लीज़ चोक मत करिए। दिनेश कुमार जी प्लीज़ मत चोक करिए, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, प्लीज़ मत करिए चोक, नहीं तो आप लोग देख लीजिएगा, अगर दोबारा स्पैम होता है तो आप लोग आप लोग रिपोर्ट कर दीजिएगा, ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाएंगे वो, अगर वो नहीं सुन रहे हैं तो, ठीक है। माफ़ करिएगा, करना पड़ेगा ना, बाकी स्टूडेंट्स प्रॉब्लम में अगर आ रहे हैं तो। Government of India have made centralized e-invoicing scheme for business having turnover more than what? आपसे कह रहा है, आपसे कह रहा है भारत सरकार के द्वारा ई इनवॉइसिंग स्कीम लॉन्च करी गई है उद्यमियों के लिए, मतलब बिजनेस करने वाले लोगों के लिए, लेकिन कितने तक के टर्नओवर के लिए इसको लॉन्च किया गया है? 500 करोड़ तक के टर्नओवर के लिए लॉन्च किया गया है। इसका मेन मकसद समझो होता क्या है, जैसे आप व्यापार कर रहे हो, ठीक है, तो आप जो भी ट्रांजैक्शन करते हो, आप जो भी पैसे का लेन देन करते हो, तो एक्चुअली होता क्या है कि आप बाद में बाद में उसको भारत सरकार के जो टैक्स पोर्टल हैं उनमें आप दिखाते हो, ठीक है। लेकिन भारत सरकार ने अब क्या पैरामीटर बना दिया, एक ई इनवॉइसिंग स्कीम जारी करी है। इसके तहत एक नया पोर्टल खोला है और जितने भी बड़े व्यापारी हैं उनको बोला है कि अगर उनका टर्नओवर साल में 500 करोड़ तक का होता है, 500 करोड़ को, को टच करता है, तो इस केस में उन्हें क्या करना है, अपने हर एक ट्रांजैक्शन की डिटेल तुरंत की तुरंत अपडेट करनी है। मतलब ऐसा नहीं कि आज आपने सामान बेच लिया 10 करोड़ का तो आप उसकी इनवॉइस कल परसों या अगले महीने दिखाओ या फिर एक साल बाद टैक्स स्लैब में दिखाओ, ऐसा नहीं है। आपने आज ट्रांजैक्शन किया है तो आज ही आपको उसको फिल करना होगा, मतलब आपको रियल टाइम सिस्टम पर उसे शो कराना होगा, भारत सरकार को तुरंत बताना होगा, ठीक है। इसका ये मकसद है मेन। और इसको कब से लॉन्च कर दिया गया है? इसको 1 अक्टूबर 2020 से अप्लाई कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, ये कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जो कि 2020 में कोविड पॉजिटिव हो गए? तो कोविड पॉजिटिव यूनियन मिनिस्टर इनमें से कौन हुए थे? अमित शाह हुए थे, ठीक है। वैसे इस तरीके के क्वेश्चन अब इंपॉर्टेंट नहीं है, उस टाइम तक के लिए ही ये इंपॉर्टेंट होते हैं। आईबीपीएस में तुरंत तुरंत के क्वेश्चन आते हैं ना, इस वजह से उनके लिए इंपॉर्टेंट थे, आपके लिए अब इंपॉर्टेंट नहीं है। वर्ल्ड संस्कृत डे हम लोगों ने किस दिन मनाया? वर्ल्ड संस्कृत डे हर साल 3 अगस्त को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भूलना मत, ठीक है। और आपको पता है ऑल इंडिया रेडियो ने साल 2020 में पहली बार संस्कृत बेस्ड प्रोग्राम भी लॉन्च किया था इस बार, ठीक है ना। तो 3 अगस्त को संस्कृत डे हम लोगों ने मनाया पूरी दुनिया में। अगला क्वेश्चन है, Who gave assent for three state capitals bill and CRDA repeal bill 2020 in Andhra Pradesh? आपसे कह रहा है इनमें से किसके द्वारा आंध्र प्रदेश में तीन कैपिटल्स की स्थापना करने के लिए मंजूरी दे दी गई? तो एक बात मुझे बताइए, पॉलिटी आपको पढ़ाता हूं ना, स्टेट लेजिस्लेचर में कोई भी बिल पास होगा तो फाइनली किसके द्वारा पास होगा? Musical hacker Y S Jagmohan Reddy. भाई मेरे, मैं पॉलिटी की बात कर रहा हूं ना, मैं पॉलिटी की बात कर रहा हूं ना। अमनदीप सिंह बिल्कुल सही आंसर है। भूपेन, अविरल शुक्ला, अविरल भाई मेरे, विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेचर में हमेशा बताता हूं ना, स्टेट लेजिस्लेचर में जो फाइनल रेवोल्यूशन पा, जो रेजोल्यूशन पास होगा वो गवर्नर के द्वारा किया जाता है ना। और जैसे पार्लियामेंट में हर बिल फाइनली पास होता है तो किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। ओके, तो यहां पर किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा पास होगा ना। तो राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन है। दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था ये तो। और आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल अब से हो गई हैं, ध्यान रखिएगा। अमरावती लेजिस्लेटिव कैपिटल होगी, विशाखापत्तनम एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी और कुरनूल जुडिशियल कैपिटल इसकी बना दी गई है। तो तीन कैपिटल हैं अब से आंध्र प्रदेश की। यहां पर वाई एस जगमोहन रेड्डी की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसके द्वारा साल 2020 में थंजावल गोल्फ रिसोर्ट को लॉन्च किया गया स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत? तो यहां पर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की बात हो रही है ना, तो हमारे टूरिज्म मिनिस्टर कौन है? जाहिर सी बात है प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल जो हमारे कल्चर एंड टूरिज्म मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा थंजावल गोल्फ रिसोर्ट को कहां पर लॉन्च किया गया? मिजोरम में इसको लॉन्च किया गया। और प्रकाश जावड़ेकर के पास इस टाइम पे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है, किरण रिजिजू स्पोर्ट मिनिस्टर, हरदीप सिंह पुरी के पास सिविल एविएशन है। अगला क्वेश्चन है, श्री संजय धोत्रे इनके द्वारा Bharat air fibre high speed broadband service को महाराष्ट्र के कौन से जिले में लॉन्च किया गया? इसको अकोला जिले में लॉन्च किया गया। अब आपको समझा देता हूं, Bharat fibre high speed broadband service किसका प्रोडक्ट है। आपको जानकर खुशी होगी, ये बीएसएनएल का प्रोडक्ट है। तो बीएसएनएल के द्वारा air fibre high speed broadband service को लॉन्च किया गया। आप में से कुछ ही लोगों को याद होगा जो कि मुझसे 2019 से करंट अफेयर पढ़ रहे हैं। 2019 में मैंने आपको बताया था बीएसएनएल का नेटवर्क जब कोई नहीं यूज कर रहा था, मार्केट में काफी डाउन आ गया था बीएसएनएल का, उस केस में बीएसएनएल ने tcs के साथ पैक्ट साइन किया था और tcs से इन्होंने टेक्नोलॉजी सपोर्ट लिया हुआ है। तब जाकर बीएसएनएल ने high speed broadband service launch किया है साल 2020 में। बीएसएनएल की स्थापना साल 2000 में करी गई थी और इसके चेयरपर्सन है प्रवीण कुमार पुरवार और बीएसएनएल का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली।
अगला क्वेश्चन है, और इसका मेन मकसद समझ रहे हैं ना, धीमे धीमे करके अब तो इसको महाराष्ट्र के कई जिलों में लॉन्च कर दिया गया है। इसका मेन मकसद यह है कि महाराष्ट्र का जो ग्रामीण एरिया है वहां पर ब्रॉडबैंड कनेक्शन देना, नेट की बेहतर फैसिलिटी देना। यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा मैग्नेट नाम का प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया फलों और सब्जियों के उत्पादन में बढ़ावा देने के लिए? साल 2020 में मैग्नेट प्रोजेक्ट भी उद्धव ठाकरे की सरकार के द्वारा ही लॉन्च किया गया, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। महाराष्ट्र सरकार का इसका मेन मकसद है इसमें एक हजार करोड़ की मदद से अगले छह सालों में जो सब्जियों और फलों का जो उत्पादन है उसको डबल करना है, मतलब किसानों की इनकम को डबल करना है, जाहिर सी बात है। और इसमें जो एक हजार करोड़ की जो धनराशि लगाएंगे, इसमें सत्तर परसेंट जो फंडिंग हुई है ये एशियन डेवलपमेंट बैंक से ली हुई है, मतलब सात हजार करोड़ एडीबी से आए हुए हैं, तीन हजार करोड़ महाराष्ट्र सरकार ने तुरंत लगाए हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, यह कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा 2020 में एक अगस्त से 15 अगस्त तक के लिए एक मास्क अनेक जिंदगी नाम का कैंपेन लॉन्च किया गया? यह राज्य सरकार है मध्य प्रदेश, शिवराज सिंह चौहान की सरकार। इसके तहत इनका कहना था अगर आप मास्क नहीं लगाए लगाए हुए पाए जाएंगे तो आपको सौ रुपए का फाइन देना पड़ेगा और उसके एवज में आपको दो मास्क भी दिए जाएंगे। मास्क से याद आया, भारत का पहला मास्क सेंटर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? भारत का पहला मास्क सेंटर किसके द्वारा लॉन्च किया गया? कौन सी राज्य सरकार के द्वारा? कोई बता सकता है आप में से? कौन सी राज्य सरकार के द्वारा भारत का पहला मास्क सेंटर लॉन्च किया गया जिसमें से आप फ्री मास्क ले सकते हो कभी भी? चलिए मैं ही बताता हूं, यह अरविंद केजरीवाल की सरकार के द्वारा, दिल्ली सरकार के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। शाबान अंसारी, अंसारी ध्यान रखना, ये जो आप ग्यारह रुपए बोल रहे हो, वैसे शायद आपको तो याद है, बाकी लोग भी ध्यान रखें। मध्य प्रदेश सरकार ने, ठीक है, इन्होंने एक मास्क अनेक जिंदगी कैंपेन के तहत अपने सारे एमएसएमई से ग्यारह रुपए प्रति मास्क के हिसाब से खरीदे हुए हैं, ठीक है। इनका अनाउंसमेंट था कि एमएसएमई चाहे जितने भी मास्क बनाए वो सब मास्क ये खरीद लेंगे ग्यारह रुपए प्रति मास्क के हिसाब से, ठीक है। भारत ने पांच मेडिकल रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए जिनकी कॉस्ट एट मिलियन पाउंड्स होंगी, ठीक है, कौन से देश के साथ पैक्ट साइन किया है? भारत सरकार ने 2020 में ब्रिटेन के साथ पैक्ट साइन किया है, या फिर आप बोल सकते हो ब्रिटेन की मदद से भारत सरकार पांच मेडिकल रिसर्च प्रोजेक्ट की स्थापना करेंगे। ब्रिटेन में बोरिस जॉनसन की सरकार इस टाइम पे चल रही है, रशिया में व्लादिमीर पुतिन की सरकार है, चाइना में शी जिनपिंग की सरकार है, यूएस में इस टाइम पर जो बिडेन की सरकार आ चुकी है। और जो बिडेन कब शपथ लेंगे? ये 20 जनवरी को शपथ लेने वाले हैं।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस मिनिस्टर के द्वारा affordable renting housing complex package launch किया गया है? मतलब इसमें क्या होगा कि बिलो पावर्टी लाइंस को घर देने की योजना है बेसिकली। तो ये किसके द्वारा लॉन्च करी गई है? इसको लॉन्च किया गया हरदीप सिंह पुरी के पास, हरदीप सिंह पुरी के द्वारा, क्योंकि जाहिर सी बात है इनके पास urban development, housing and urban development ministry भी है और इनके पास दूसरी जो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री भी है। तो ये जो बेसिकली लॉन्च किया जा रहा है housing for all dot com portal launch किया गया, क्रेडाई आवास एप्लीकेशन लॉन्च किया गया, ये सब नेरेडको की उम, आ, के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब अगर नेरेडको की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और नेरेडको के इस टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? राजीव तलवार। जिन लोगों को ये क्वेश्चन नहीं समझ आया, थोड़ा थोड़ा क्रिटिकल लगा है, वो लोग ये जान लें। सीधा सीधा इसका मतलब, मतलब ये है कि भारत सरकार नेरेडको की मदद से जो बिलो पावर्टी लाइन लोग हैं, जो गरीब हैं हमारे देश में, उनको घर देने की योजना बना रहे हैं। ठीक है, नितिन गडकरी के द्वारा उद्घाटन किया गया महात्मा गांधी सेतु का। कौन से राज्य में है यह महात्मा गांधी सेतु? यह है बिहार में। अभी पूरे तरीके से इसका शुभारंभ नहीं किया गया। वैसे तो महात्मा गांधी सेतु बहुत पुराना है, लेकिन क्या है कि ये काफी जर्जर हो गया था। आप देख सकते हो इसमें नीचे सीमेंट सरिया इसकी जर्जर स्थिति हो गई थी, तो ये डेंजरस जोन में जा चुका था, जिसकी वजह से इसमें रिकंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। तो इसको रेनोवेट किया गया है और रेनोवेट करने के बाद फिर से लॉन्च किया गया है। वैसे आपको बता दूं, रेनोवेट करने के बाद अब इसमें दो लेन और बना दी गई हैं। ठीक है, पहले इसमें दो लेन थी, अब टोटल चार लेन ये हो गई हैं। तो जो रेनोवेट कर दिया गया है वो दो लेन फिर से स्टार्ट हो गई हैं। बाकी जो दो नई लेन बन रही हैं उनका भी शुभारंभ जल्दी कर दिया जाएगा। इसको रेनोवेट किया जा रहा है सत्रह सौ बयालीस करोड़ की लागत से। और ये जो महात्मा गांधी सेतु है कितने किलोमीटर का आ, आपका ब्रिज है? ये पांच किलोमीटर का ब्रिज है, काफी बड़ा ब्रिज है ये। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा बैकवर्ड क्लासेस को स्टेट जुडिशियल सर्विसेज में पांच प्रतिशत का आरक्षण दिया गया? और राजस्थान सरकार के द्वारा जितने भी बैकवर्ड क्लासेस हैं उन सभी को स्टेट की जुडिशियल सर्विसेज एग्जाम में पांच प्रतिशत का एक्स्ट्रा आरक्षण दिया गया है। यहाँ पर अशोक गहलोत की सरकार है, गवर्नर है कलराज मिश्र। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ है, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान है और बिहार में नीतीश कुमार है। ध्यान रखिएगा, साल 2019 में नीतीश कुमार की सरकार ने एक डॉग स्क्वाड भी लॉन्च किया था। ये डॉग स्क्वाड किसके लिए था? लिक्कर कंसाइनमेंट को रोकने के लिए, क्योंकि बिहार में शराब पर जो बैन है वो लगाया जा चुका है पहले ही 2018 में। तो इन्होंने शराब की तस्करी को रोकने के लिए एक डॉग स्क्वाड का गठन भी किया था नीतीश कुमार ने। ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा साइबर क्राइम अवेयरनेस प्रोग्राम जो कि ई रक्षाबंधन के नाम से लॉन्च किया गया है? साल 2020 में अगस्त के महीने में ई रक्षाबंधन नाम का cyber crime awareness programme launch किया गया आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा, वाई एस जगमोहन रेड्डी की सरकार के द्वारा। ई रक्षाबंधन प्रोग्राम के तहत आंध्र प्रदेश में जो महिलाएं हैं उनको साइबर सिक्योरिटी के बारे में बताया गया कि किस तरीके से वो साइबर क्राइम से बच सकते हैं, अगर वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का यूज कर रहे हैं तो किन किन बातों का खास ख्याल रखें। और बाय द वे आप लोगों को पता ही है, सिग्नल ऐप, सिग्नल ऐप वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिए किस तरीके से सिग्नल ऐप की जर्नी रही, मार्केट में लॉन्च हो चुका है। अगला क्वेश्चन है, squash racket federation of India, इन्होंने women's world team squash championship 2020 से विड्रॉल कर लिया था, जो कि कौन से शहर में होने वाला था? वैसे मैं आपको बता दूं, क्वेश्चन का मतलब हिंदी में समझिए, महिलाओं का वर्ल्ड टीम स्क्वैश चैंपियनशिप 2020 में होने वाला था, जिसमें भारत ने पार्ट नहीं लिया। तो भारत के स्क्वैश रैकेट फेडरेशन ने विड्रॉ किया था किसकी वजह से? इन्होंने कोविड पैंडेमिक की वजह से विड्रॉ कर लिया। तो कोरोना पैंडेमिक की वजह से भारत के खिलाड़ी तैयार नहीं थे, जिसकी वजह से इन्होंने पार्ट नहीं लिया। इसको कहां पर होना है? इसको कुआलालंपुर में होना था, ठीक है। और कब से कब तक होना था? 15 से 20 दिसंबर तक ये चलना था, 15 से 20 दिसंबर 2020 तक। By the way, squash federation, racket federation of India का हेडक्वार्टर क्या है? इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई। और इसके चेयरपर्सन इस टाइम पे कौन है? ये है देवेंद्र नाथ सारंगी, देवेंद्र नाथ सारंगी। अगला क्वेश्चन है, ये कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं, कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिनके द्वारा साल 2020 में सियासत में सदस्यता नाम की एक किताब लॉन्च करी है? ये इस राज्य के असेंबली स्पीकर विजय कुमार चौधरी के द्वारा लिखी गई है। तो ये है विजय कुमार चौधरी, जो कि बिहार विधानसभा के स्पीकर हैं। इनके द्वारा सियासत में सदस्यता नाम की किताब लिखी गई, जिसको यहाँ के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लॉन्च किया गया। राजेश कुमार जी को कौन से राज्य में मुख्य सचिव के रूप में अपॉइंट किया गया? राजेश कुमार जी आईएएस अधिकारी हैं, इनको मणिपुर में में चीफ सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट किया गया। और ये कौन से बैच के अधिकारी हैं? ये 1988 बैच के अधिकारी हैं। और इन्होंने किसको सक्सीड किया? मणिपुर में इससे पहले चीफ सेक्रेटरी थे सुरेश बाबू। कौन थे? सुरेश बाबू। सुरेश बाबू को सक्सीड किया राजेश कुमार ने। मणिपुर में बीरेन्द्र सिंह की सरकार है, गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला। नागालैंड में नेपियो रियो की सरकार है, गवर्नर है आर एन रवि। मेघालय में कॉनराड संगमा की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर सत्यपाल मलिक। और आसाम में सर्बानंदा सोनोवाल की सरकार है, गवर्नर है जगदीश मुखी। 1 जनवरी 2020 से सर्बानंदा सोनोवाल की सरकार ने अरुणोदय स्कीम लॉन्च करी है, अभी पंद्रह दिन पहले ही अरुणोदय स्कीम। इस स्कीम के तहत आसाम में जो बिलो पॉवर्टी लाइन महिलाएं हैं उन सभी को 830 रुपया सरकार की तरफ से दिया जाएगा वित्तीय सहायता के रूप में। I am preparing for hotel management, this class for S to me. अच्छा, आप होटल मैनेजमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। सर सीडीएस के लिए एक क्लास करा दीजिए। अनुभव, मेरी जितनी भी क्लासेस हैं, करंट अफेयर हैं, वो सब आपको सीडीएस में देखने को मिलेंगे। तो सीडीएस के लिए टेंशन, टेंशन फ्री होके बस पढ़िए। जो भी डेली के करंट अफेयर हैं उनको फॉलो करते रहिए। और जो होटल मैनेजमेंट के लिए बोल रहे हैं आप विक्रम केसरी जी, मुझे होटल मैनेजमेंट का एक्चुअली पता नहीं है सिलेबस क्या है। अगर करंट अफेयर पूछ रहा होगा तो फिर डेफिनेटली यहीं से आपको करंट अफेयर मिलेंगे, ठीक है। बाकी मैं सिलेबस नहीं जानता उसका, अगर करंट अफेयर है तो आपको मिल जाएगा यहाँ से मदद। इनमें से किसके द्वारा एक बुकलेट लॉन्च करी गई best practices in digital India land record modernisation programme के ऊपर? इसको लॉन्च किया गया, जाहिर सी बात है जो हमारे रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं, और ये कौन है, नरेंद्र सिंह तोमर, इनके द्वारा लॉन्च किया गया। एक बुकलेट लॉन्च करी गई थी, पूरी प्रॉपर किताब नहीं है, थोड़ी सी पतली सी हल्की सी किताब है ये, ठीक है। और इस साल एक किताब लॉन्च करी गई, the battle of belongings. The battle of belongings किसकी किताब है ये? ये शशि थरूर की किताब है, शशि थरूर। अगला क्वेश्चन है, इस साल एक और नई किताब लॉन्च करी गई थी, ग्रीन लाइट्स। ग्रीन लाइट्स नाम की ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? इनका नाम आपके सामने लिखा हुआ है, मैथ्यू मैकॉगने। क्या नाम है? मैथ्यू मैकॉगने। ये अवार्ड विनिंग एक्टर हैं, इनको sorry Oscar award winning actor हैं, ऑस्कर इनको मिल चुका है। और इन्होंने ये किताब कब लॉन्च करी है? अक्टूबर के महीने में बेसिकली इसको लॉन्च होना था, 2020 अक्टूबर में, ग्रीन लाइट। इसी तरीके से जनवरी के महीने में, जो ये जनवरी चल रहा है इसी महीने अनफिनिश्ड नाम की एक किताब आ रही है। ये किसकी किताब है? प्रियंका चोपड़ा की किताब है ये। अगला क्वेश्चन है, Benedikt Höwedes of Germany retires from all forms of which game? Benedikt Höwedes जो हैं ये जर्मनी के खिलाड़ी हैं, इन्होंने कौन से खेल को अलविदा कहा? आप वैसे ही जर्सी देखकर ही बता सकते हो ये कौन सा खेल खेलते होंगे। ये फुटबॉलर हैं, इन्होंने बत्तीस वर्ष की उम्र में फुटबॉल को अलविदा कह दिया साल 2020 में। और आपको बता दूं 2011 से 2017 तक बेनेडिक्ट कैप्टन भी रह चुके हैं। आप में से कौन बता सकता है कौन से देश के कैप्टन? वैसे आपके सामने ही लिखा हुआ है, जर्मनी के रह चुके हैं। और आज तक सबसे ज्यादा बार फीफा कौन से देश ने जीता हुआ है? ब्राजील ने सबसे ज्यादा बार फीफा जीता हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद इरफान अली, इनको कौन से देश का राष्ट्रपति के रूप में इलेक्ट किया गया? मोहम्मद इरफान अली इस साल राष्ट्रपति बने गुआना के। और गुआना की कैपिटल क्या है? इसको बोलते हैं जॉर्ज टाउन। क्या बोलते हैं? जॉर्ज टाउन। यहाँ पर करेंसी डॉलर चलती है। साउथ अफ्रीका की तीन कैपिटल हैं, ध्यान रखिएगा, ब्लूमफोंटेन और दूसरी है आपकी केपटाउन, और तीसरी कोई बता सकता है कमेंट बॉक्स में लिखकर? तीन कैपिटल है बेसिकली, तीन कैपिटल हैं। पहली मैंने ब्लूम फाउंटेन बता दी, दूसरी केपटाउन बता दी, तीसरी बता दीजिए जल्दी से, तब तक मैं आपको बाकी की बताता हूं। ब्राजील की ब्राजीलिया और वेनेजुएला की काराकस। बताइए जरा कमेंट बॉक्स में लिखकर, बताइए जल्दी से। सर मैंने आज ही प्लस ज्वाइन किया है, सी एच एस एल के लिए कौन सा बैच है? मैं एक काम करता हूं, आप केवल एक दिन और रुक जाइए, जिन्होंने हाल ही में अभी सब्सक्रिप्शन लिया है। मैं एक दिन आकर, मैं कल या परसों के दिन आकर एक अनाउंसमेंट करूंगा यूट्यूब पर, और उसमें आने वाले जितने भी बैचेस हैं या जितने भी बैचेस चल रहे हैं उन सभी के लिंक मैं आपसे शेयर कर दूंगा सीधे सीधे, ठीक है? तो परेशान मत हो। बिल्कुल सही, प्रिटोरिया, प्रिटोरिया तीसरी कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है, फॉर्मर आंध्र प्रदेश मिनिस्टर, इनका नाम क्या है? इनका नाम है पी मानिकयाला राव। इनका उनसठ की उम्र में निधन हो गया। किस वजह से इनका निधन हुआ? कोविड की वजह से इनका निधन हो गया इस साल। साहित्य अकेडमी अवार्डी एस ए कांदासामी का भी निधन हो गया। ये क्या थे? राइटर थे, सिंगर थे, डांसर थे या प्लेयर थे? एस ए कांदासामी जिनका निधन हो गया इस साल, ये एक फेमस राइटर थे। कांदासामी जी कौन से राज्य से बिलोंग करते थे? तमिलनाडु से बिलोंग करते थे। साहित्य अकेडमी अवार्ड से तो इनको सम्मानित किया गया था। कौन सी नॉवेल के लिए? इनकी एक नॉवेल है जिसका नाम है विसारनई, विसारनई, ठीक है, हाँ। यूपी कैबिनेट मिनिस्टर कमल रानी, इनका भी निधन हो गया। She was serving as a what? Uttar Pradesh की कैबिनेट मिनिस्टर कमल रानी का भी निधन हो गया इस साल। ये कौन सी पोस्ट को सर्व कर रही थी, कोई बता सकता है? Communication minister, technical education minister, home affairs minister या फिर स्टेट डिफेंस मिनिस्टर। ध्यान रखिएगा, ये टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर के रूप में सर्व कर रही थी, इनका निधन हो गया इस साल। ये कौन सा दिन है जिस दिन को हम लोग वर्ल्ड लंग कैंसर डे के रूप में मनाते हैं? वर्ल्ड लंग कैंसर डे अगस्त महीने की एक तारीख को हम लोग हर साल मनाते हैं। और इससे जुड़े हुए आपको ध्यान रखना है तथ्य, ब्रेन ट्यूमर डे आठ जून को मनाया जाता है और इकतीस मई को हर साल हम लोग नो टोबैको डे के रूप में मनाते हैं। एक चीज और ध्यान रखना, भारत में सबसे पहले ये कौन सा राज्य है जिसके द्वारा इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट को बैन किया गया? इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट को सबसे पहले बैन करने वाला राज्य था राजस्थान। अब तो पूरे भारत में इसको बैन कर दिया गया है, भारत सरकार के द्वारा पूरे भारत में कर दिया गया है ban. On which date we have observe US coast guard day? America का कोस्ट गार्ड दिवस हम लोग किस दिन मनाते हैं? ये चार अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। और भारत का हम अपना कोस्ट गार्ड दिवस कब मनाते हैं? अपना हम लोग एक फरवरी को मनाते हैं। इस टाइम पे हमारे कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल कौन है? इस टाइम पे हमारे कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल हैं के नटराजन, के नटराजन, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, Northern Railway runs first Vyapar Mala Express train for small traders from Kasganj Delhi to which place. Northern Railway के द्वारा पहली व्यापार माला एक्सप्रेस चलाई गई 2020 में। ये जो व्यापार माला एक्सप्रेस चलाई गई है ये किशनगंज से लेकर कहां तक चलाई गई है? ये किशनगंज से लेकर जिरानिया तक चलाई गई है। और जिरानिया आपका कहां पड़ता है? जिरानिया पड़ता है त्रिपुरा में। तो दिल्ली से लेकर त्रिपुरा तक चलाई गई है। अब समझिए ये ट्रेन जिसका नाम है व्यापार माला एक्सप्रेस, ये कैसी ट्रेन है? ये बेसिकली ऐसी ट्रेन है कि जो ईस्टर्न स्टेट से दिल्ली को सीधे जोड़ रही है। मतलब कहने का कि इस ट्रेन में किसान आएंगे अपनी फसलें लेकर, ओके। इसमें आप माल वगैरह चढ़ा सकते हो। जैसे कि मान लीजिए आप आसाम में रहने वाले हो या आप अरुणाचल प्रदेश में रहने वाले हो, आप वहां पे किसानी करते हो और आप चावल उगाते हो। आपसे दिल्ली की कोई पार्टी मिली, आपको दिल्ली में उस पार्टी ने बोला कि आप हमें इतने कुंटल गेहूं लाकर दे दीजिए यहां पर और आप हमसे पेमेंट ले लीजिए। तो आप इस ट्रेन के थ्रू चाहें तो आप खुद भी जा सकते हैं और ना चाहें तो इस ट्रेन में अपना सामान रख के, माल रख के सीधे भिजवा सकते हैं। जो आपकी पार्टी होगी वो दिल्ली में आपका सामान रिसीव कर लेगी और आपको पेमेंट कर देगी पहले से ही, ठीक है। एक्चुअली पेमेंट तो आपको पहले ही हो जाएगा, आप जैसे ही इसके थ्रू अपना सामान भेजोगे आप बिल्टी नंबर उसको सीधे मेल कर दीजिए, वो वहां से सामान अपना उतार लेगा। तो ये व्यापार माला एक्सप्रेस है जिससे व्यापार को बढ़ावा देना है किसानों के, मेन इसका मेन ये मकसद है। 46 कोचेस की ये ट्रेन चलाई गई। अब आप समझ सकते हो कितनी लंबी ट्रेन होगी। ये 2360 किलोमीटर की डिस्टेंस तय करेगी और इसकी जो स्पीड है धीमी रहेगी, करीब 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। इनमें से किसके द्वारा largest network of 5 COVID 19 biorepositories by DBT at Faridabad, Bhubaneswar, New Delhi, Pune and Bangalore launch किया गया है? एग्जाम्पल के तौर पर आ, मैं आपको ऐसे समझा देता हूं। भारत के 5 शहरों में फरीदाबाद, भुवनेश्वर, नई दिल्ली, पुणे और बेंगलोर, इन 5 शहरों में कोविड 19 के लिए सैंपल नेटवर्क लॉन्च किया गया था। तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा लॉन्च किया गया। सैंपल नेटवर्क का मतलब समझ रहे हैं, कोविड का सैंपल कलेक्ट किया गया था इसके तहत इस साल 2020 में। खैर ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। और डीबीटी का मतलब समझ रहे हैं क्या है? डीबीटी ने इसको लॉन्च किया था। डीबीटी का मतलब है department of biotechnology. For the first time Indian Railways is using which machine for track construction of dedicated freight corridor. आपको पता है इस तरीके से रेलवे की पटरियां बनाने के लिए अभी तक मजदूर लगाए जाते थे, लेकिन पहली बार इंडियन रेलवे के के द्वारा प्रॉपरली इस मशीन का यूज किया गया है। इस मशीन का नाम क्या है? इस मशीन का नाम है एनटीसी। एनटीसी मतलब न्यू ट्रैक कंस्ट्रक्शन। ये मशीन अभी तक अगर हम बात करें तो एक दिन में करीब डेढ़ किलोमीटर तक काम किया जाता था मजदूरों के द्वारा, ठीक है, डेढ़ किलोमीटर तक काम किया जाता था, या फिर आप बोल सकते हो डेढ़ किलोमीटर ट्रैक बन पाता था। लेकिन इस मशीन की मदद से साढ़े तीन किलोमीटर ट्रैक एक ही दिन में बन जाएगा। ओके, तो आज की बात हम लोग यहीं तक रखते हैं, एक घंटा हो चुका है। अब आपके लिए अनाउंसमेंट ये है कि unacademy ssc लाइव पर यहाँ पर करंट अफेयर की मैं सीरीज लेकर आ रहा हूँ, ये ऐसे ही चलती रहेगी। तो डेली मैं टेलीग्राम पर आपसे शेयर कर दिया करूंगा, आप लोग डेली ज्वाइन कर लिया करिएगा यहाँ पर इसी तरीके से, ठीक है। और अगर मान लीजिए अगले दस दिन तक भी हम लोगों ने कर लिया ना, तो दो हज़ार बीस के पूरे पूरे करंट अफेयर कराने की जिम्मेदारी मेरी रही आपकी। आपका दो हज़ार बीस का कोई भी करंट अफेयर नहीं बचने वाला किसी भी एग्जाम के लिए। आगे आने वाले पूरे एक साल के लिए आपकी छुट्टी हो जाएगी हर एग्जाम में, ठीक है। तो लग के इसको कर लीजिए, मैं मेहनत कर रहा हूँ, एक घंटे के लिए आ जाया करिए आपसे, ठीक है। हो सकता है किसी दिन मैं डेढ़ घंटे या दो घंटे की भी क्लास ले लूंगा, तो अगले दस दिन तक या फिर एक दो दिन छोड़ के। थैंक यू शुक्ला जी, आप सभी के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के बाद यहीं तक रखते हैं, ठीक है। और ऐसे स्टूडेंट जो कि मेरा फुल कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, varun triple seven discount code है, आप इसकी मदद से ज्वाइन कर सकते हो। अगले हफ्ते से मेरा फुल GS का कोर्स unacademy पर आ रहा है। ध्यान रखिए, अगर आपको मेरा कोर्स ज्वाइन करना है तो ssc कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। Bye, take care, have a nice day, अपना ख्याल रखिए और कल सुबह करंट अफेयर में मुलाकात होगी। एक चीज और ध्यान रखिए, जो लोग मेरे डेली के करंट अफेयर देखना चाहते हैं या मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर सर्च करिए varun awasthi या varun awasthi current affair, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली सुबह वहीं पर करंट अफेयर आते हैं। Bye everyone, take care.